तो आज हम पढ़ने वाले एक कोशन जिसमें बोला गया है Define Genetic Drift याने कि इस कोशन में हम देखेंगे कि Genetic Drift क्या होता है आज किस वीडियो में समझेंगे तो चलिए करते हैं Start तो Basically Students, इन वर्स में इनकी Definition और Meaning चुपा हुआ है Genetic कहने कि किसी भी Trait के, किसी भी लक्षन के, किसी भी Characteristic के जो Genes होते हैं वो Drift हो जाना Drift होने का मतलब है कि वो निकल जाना या हट जाना तो इसी को बोलेंगे किसी भी Particular Trait के Genes का निकलना इसी को बोलेंगे Genetic Drift ये तो हो गया इन Simple Times में चलिए इसकी Definition को समझते हैं तो वही लिखा हुआ है यहाँ पर कि किसी भी एक Species के Population में यहने किसी भी एक Species के Individual से किसी भी एक Particular Trait Certain याने कि Fixed या किसी खास Trait या किसी खास लक्षन या किसी खास Characteristic की बात करते हैं तो उस Fixed Trait के अगर कोई Genes का Elimination हो जाता है Elimination बोलने का मतलब है कि वो Genes जो है वो Remove हो जाता है निकल जाता है तो Basically इसी पुरी प्रोसेस को हम बोलते हैं Genetic Drift बात आती है कि किसी भी लक्षन के Genes कब Eliminate होते हैं कब Remove होते हैं, कब हर जाते हैं तो दो रीजन से हटता है पहला तो कि वो Spaces जो है वो Migrate कर जाए Migrate करने का मतलब होता है कि एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे चले जाए यानि कि एक नए प्लेस पे जाने से क्या होता है कि वहाँ का Environment जो है वो Change हो जाता है तो Environment Change होने के वज़े से कई ऐसे जीन्स होते है जो कि उस नए Environment में अपने आपको Survive नहीं कर पाते है या उनको जरूरत नहीं होती वह Survive करने की इसलिए वो जीन जो है वो खतम हो जाते है वहीं पे Second Situation है कि Natural Calamity की वज़े से भी कई जीन Destroy हो जाते है या Eliminate हो जाते है तो ये Natural Calamity क्या है Natural Calamity का हम Natural Disaster अब हो सकते है जैसे हवा, तुफान या सुनामी वगएर आ गई तो इस तरीके से कई Natural Disaster के वज़े से भी कई बार कई ट्रेट के जो जीन से वो Eliminate हो जाते है तो इसी को बोला का है Genetic Drift तो वही यहां पर लिखा हुआ चलिए एक बार समरी में फिर से समझते है कि किसी भी एक स्पेसीज के Population में एक Certain Threat कोई भी एक Fixed Threat का जो जीन है, Element हो जाता है वो भी तब जब वो स्पेसीज जो है, वो Migrate करती है, एक प्लेस से दूसरे प्लेस चले आती है, या फिर नेच्टर केलामेटी के वज़ए से वो डाय हो जाते हैं, मर जाते हैं तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Genetic Drift ओके स्टुएंट्स, आई होप आपको इक लिएर हो गया होगा, अगर आपको माई वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या